हेलो एरिवन वेलकम तो इस्किलिंग यू जैसे कि आप लास क्लास में देख चुके हैं हमने दा रिबॉल्ट ऑफ 1857 किया था कि कैसे कैसे हमने रिबॉल्ट 1857 स्टार्ट हुआ और कौन से स्टेट से कौन से जिस्टिक से किस-किस ने लीड किया था आधे मुझे टॉपिक को आगे बढ़ाते हुए देखते हैं दा फॉर्मेशन ऑफ कॉंग्रेस कि जो कॉंग्रेस फॉर्म हुई थी वह कैसे कैसे हुई थी 1857 के बाद में क्या हुआ ब्रीटिश रूल जो था वह सीधा क्राम रूल आ इंडिया पे जो बिर्टेन की महरानी थी ऐलिजबेट वह इंड दफरिन थे लॉर्ड दफरिन वह क्या करते हैं कि कॉंग्रेस बनाते हैं ताकि जो भी लोगों की डिमांड होगी इंडिया के लोगों की वह कॉंग्रेस के थुरू लोगों को बता सके और फिर उसे कंटिन्यू किया जा सके तो हम देखते हैं कि कॉंग्रेस फॉर्म कैसे कै 28 of December 1885 में Congress की स्थापना होती है जी उसके बाद देखते है कि इसके संस्थापक कौन थे हैं जो इस संस्थापना की थी इसकी Congress की वह की थी A.O.Hume ने अब A.O.Hume शिर्फ संस्थापक थे इसके उस टेम पर वैसराय नहीं थे लोगो को confusion होता है कि A.O.Hume करेंगे तो शैद वो वैसराय होएंगे 8085 में लेकिन वैसराय कौन थे लॉड डफरीन ठीक है जी तो देखते हैं स्थापना का हूँ थी गोकुल दास तेजपाल संस्किर्ट महाभी द्याल ले था जी है बंबई में वहां पे इसकी स्थापना हो थी पहले इसको कहीं और किया जा रहा था लेकिन इन उस्टेंप पे क्या हुआ था प्लैक की विमारी फैल गई थी तो इस सेशन को हमने उठा के बंबे शिफ्ट कर दिया ठीक है पर्थम अद्धिक्स कौन बने उसके कॉंग्रेस के सेशन होते थे हर साल सेशन होते थे 85 में होगा 6 में होगा ये continuous दव तक देशाद नहीं हो दीर दीर मेंबर स्टार्ट होंगे वो जो जितनी भी टैली गेसंस थे स्टार्टिंग के फर्स सेशन हो था उसमें 72 डैली गेसंस थे जिन्होंने पार्ट लिया था और वह सराय जैसे आपको बताया संस्था बने यॉ यूम करेंगे और वह सुड़ उस टेमप कर औहोंगे डफरे नेक्स देखते हैं अब देखते हैं कि कौन-कौन से से सेसं में कौन-कौन से अधक्स रहे होंगे जो कि बहुत आदा इंपोटेंट है आपसे डारेक्ट कोशन पूछता है तो सबसे पहले परतम अध्यक्स आपने देखा व्योमेश चंद्र बैनर जी WC बैनर जी सेकि 1887 का जो शहसन हुआ था Congress का मदरास में उसमें प्रतम मुश्ली मद्यक्स बनाए गए बदरुदीन तयब जी अब कोशन कही तरह से पूछता है यह पूछ लेगा कि जो प्रतम मुश्ली मद्यक्स बने थे वह कौन से यहर में बने थे तो 1887 में बने थे से पूछ लेता है कि कौन से से में प्रतम मुश्ली मद्यक्स बने तो मदरास का से अफका अंसर हो जाएगा अब अंग्रेजों नहीं Congress बनाई है हम अंग्रेजों को यह अध्यक्स बना रहे हैं तो पहले जो थे हमने जो अंग्रेज अध्यक्स बनाए थे वह थे जो यूल 1888 म में होगा और उसमें हम किसको बनाएंगे अध्यक्स जॉर्ज यूल को तो पर्थम अंगरेज अध्यक्स हो जाएंगे जॉर्ज यूल नैक्स देखते हैं परतम महील अध्यक्स अब नेधिकरें यहां पे 2 questions आते हैं एक तो परतम महील अध्यक्स की कोई भी लेडी हो इंड में और एनिवेसेंट के साथ में एक नाम जुड़ता है होम रूल लीग में बाल गंगा धरती लगा ठीक है जी नेक्स जेखते हैं परतम भारते महिला द्यक्स वह कौन सी लेडी थी जो भारत की थी एनिवेसेंट भारत की नहीं थी फोयनर थी इंडिया में आके इंडिया के काम कर रही थी इसलिए उनको द्यक्स बनाया लेकिन अगर हम भारत की महिला की बात करते हैं तो सरोजनी नायडु जी थी वह पहली अद्यक्स बनी थी 1925 में कानपुर सेशन कब वह था जस्ट 1924 के बाद में वह आगे पड़ेंगे वह एक मात्र एसा सेशन है अधिवेसन है जिसकी अध्यक्स टांदी जी ने की थी तो बहुत हो टॉपीक का सबसे लंबे समय तक अध्यक्स हर साल साल होओंगे हर साल एद्ध चेंज होता था लेकिन 1940 से 45 के बीच में क्या हुआ अबुलकलाम आजाज जी जो थे इन्होंने सारे ही सेशन जो हैं इन्होंने कंटीन्यू किये तो यह 6 बार अद्यक्स रहे थे तो question पूछता है कि सबसे लंबे समय तक Congress के जो अद्यक्स रहे थे हेड रहे थे वो कौन थे अबुलकलाम आजाज जी 1940 से लेके 1945 तक यह 6 बार Congress की अद्यक्सता करते है नेक्स देखते हैं अब महत्पूर्ण अद्यक्स देखते हैं यह सारे हमने देखे हैं फर्स्ट कौन थे फर्स्ट मुस्लिम कौन था फर्स्ट लेडी कौन थी अब देखते कि क्या-क्या इंप्रटेंट हुआ होगा किस किसी एर में जो चीज़ें इंप्रटेंट हुई होंगी उनको हम कंटिन्यू करते हैं सबसे पहले देखते है 1907 का जो दीवेशन होता है कॉंग्रेस का उस सबसे महत्पूर्ण दीवेशन होता है उसकी अध्रिक्सता रास बिहा जाते हैं लाल बाल पाल का मतलब आपको बताया था बाल गंगा दर्तिलग लाल अलाज पतर आये और विपिंचंदर पाल यह सारे एक साइड हो जाते हैं और एक साइड ठीक है जी तो 1907 में क्या होगा कॉंग्रेस का विभाजन हो जाएगा इसको सूरत भी बोलते हैं क्योंकि पता है कि जो पहले क्या थी इंडिया के कैपिटल कलकटा थी तो डेली कब शिफ्ट हुई थी 1911 के आसपास में डेली शिफ्ट हुई थी तो 1911 का कलकत्ता दीविशन था उसमें क्या होता है विसन नायन दत्त थे जिनोंने कॉंग्रेस की अध्यक्सा की थी और उन्हें राष्टेगान कंग्रेस के अध्यक्सन में कब गाया गया तो 1911 का कलकत्ता दीविशन हुआ था उसकी जो डेक्षता की थी वो विसन नायनट दत्त ने की थी और पहली Państwo कांव्रेस के मंसे पहली बार गया घर क्या चेट union 1 सब बेलगाम 9109 और madam topikk गांधी जी के ूपर कि एक मातर ऐसा Ceciam था बेल गाम का, जिसकी अद्यक्षता गांधी छी ने की थी, गांधी जी एक्टिव Пол बिट crystal थे लेकिन हमेरे कंग्रेस की अद्यक्षता की अध्यासन के ज़िया से सभी लेते हैं 1924 में कॉंग्रिस की अध्यक्सता करके चीक है नेक्स करते हैं 1937 का फैजपूर अधिवेशन हुआ था जी फैजपूर है MP में इसमें क्या होगा नहरू एक मात्र संभिलन जो गाउं में हुआ था इसकी अध्यक्सता कौन करेंगे नहरू जी करेंगे और गाउं के अ इंपोटेंट है 1938 में क्या होता है सुभासंद्र बोस जी जो होते हैं वह कॉंग्रिस की अध्यक्स बनते हैं हरी पूरा सेशन में नेक्स्ट यर जब 1939 में दो बारा कॉंग्रिस के हेड़ चुनने की बात आती है एक साइड गांदी जी बोलते हैं कि मेरे जो कैंडिडेट ह हैं वह हैं पट्टावी सीता रमया और एक साइड कैंडिडेट होते हैं सुभासंद्र बोस तो गांदी जी बोलते हैं कि अगर मेरे कैंडिडेट हा गए तो मैं कॉंग्रिस को छोड़ दूंगा अब लोगों के तो पसंद थी बोस बाहु बली और बलाल देव लोगों की प परेशान हों के इनसे यह खुद ही कॉंग्रिस शोड़ देते हैं और बाद में जाके अपना फॉरड बोलोग बना लेते हैं लेकिन जो गांदी जी के कैंडिडेट होते हैं वह भी नहीं बनते हैं कॉंग्रिस के अध्यक्स तो क्या करते हैं डॉक्टर आजिंत परसाद बह कि जब देश आज़ाद हुआता 1947 में उस टेम पे कॉंग्रेस के अध्यक्स कोन होंगे यह कॉशन नहीं मिलता है कहीं भी बुक्स वाले भी साध नहीं लिख रखते हैं कोई एक स्प्क्रम वगरा की बात नहीं करते नॉर्मल बुक्स नहीं मिलेगा कॉशन होता है अधिवेशन कौन-कौन से थे, तो हम 1857 का रिवाटर देख चुके हैं, Formation of Congress देख चुके हैं, अब धीरे धीरे हम आगे चलेंगे, Next Classes में, बंगाल का भी बाजन देखेंगे, कि जो बंगाल का भी बाजन वा था, Formation of Congress, 1857 का रिवाटर इस से लेटेड जो भी कोईशन है, वो सारे आपको हमारे टेलेग्राम चैनल और हमारी यह पर पूरुवाइड हो जाएंगे, Thank you Classes.